हाय दोस्तों, मैं BRIKESH MISHRA। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सेफलोस्पोरिन के थर्ड जनरेशन के प्रोडक्ट के बारे में, जिसका नाम है CEFIXIME, CEFIXIME 200 मिलीग्राम। दोस्तों आज हम बात करेंगे CEFIXIME 200 मिलीग्राम के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बारे में, इसके इंडिकेशन के बारे में, इसके डोजेस के बारे में और इसके होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों CEFIXIME 200 मिलीग्राम जो प्रोडक्ट है, जो कंटेंट है, ये सेफलोस्पोरिन के थर्ड जनरेशन का कंटेंट है और ये एक सेमी सिंथेटिक ड्रग है। ये थोड़ा नेचर से लिया जाता है और थोड़ा लैब में बनाया जाता है, तो इसलिए ये सेमी सिंथेटिक ड्रग है। दोस्तों बात करेंगे CEFIXIME के मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के बारे में। दोस्तों CEFIXIME का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन जो है, ये क्या करती है, ये बैक्टीरिया के third and last cell wall को जो सिंथेसाइज करता है, जो ग्रो करता है, उसको ये डिस्ट्रॉय करती है, मतलब INHIBIT करती है। इसके वजह से ये एक बैक्टीरिसाइडल है, मतलब ये बैक्टीरिया को मार देती है। दोस्तों बात करते हैं इसके इंडिकेशन के बारे में, मतलब ये कौन-कौन सी बीमारी में दी जाती है। तो ये अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन में सबसे बेस्ट ड्रग है, जिसमें ब्रोंकाइटिस आ जाती है, निमोनिया आ जाता है और ओटाइटिस मीडिया आ जाती है, मतलब कान में जो इन्फेक्शंस होते हैं उसमें ये बहुत अच्छी कारगर है। फिर बात करते हैं इसके दूसरे इंडिकेशन के बारे में, वो यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, मतलब रिनल में कुछ प्रॉब्लम हुआ रहेगा तो उसके लिए बहुत बढ़िया ड्रग है। प्लस गोनोरिया, मतलब sexual Transmit डिजीज़, मतलब सेक्सुअल गोनोरिया में जो बहुत अच्छा काम करती है। और डायरिया डिसेंट्री में इसका बहुत अच्छा रोल है। और ये जो ड्रग है ये ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव एंड एनारोबिक में ये बहुत ही अच्छा काम करती है, जैसे निमोनिया में, निमोनिया में इसका बहुत अच्छा रोल है दोस्तों। इसलिए इसको कल्चर टेस्ट में भी सबसे आगे रखा जाता है। ये कल्चर टेस्ट में सबसे ज़्यादा बैक्टीरिया को मारती है। तो दोस्तों ये हो गया इंडिकेशन जो CEFIXIME का है। बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में, तो इसमें हेडेक हो सकता है, स्टमक पेन हो सकता है, प्लस इसमें कुछ कुछ कारणों में डिजीनेस भी हो जाता है। दोस्तों ये रहा CEFIXIME के बारे में, CEFIXIME 200 मिलीग्राम। और इसके डोज की बात करते हैं तो ये बी I D dose है, मतलब दिन में दो बार लेना चाहिए, चाहे 400 मिलीग्राम हो गया चाहे 200 मिलीग्राम हो गया, डिपेंड अपॉन सीवियरिटी, मतलब उसका सीवियर पेशेंट कितना सीवियर है उसमें ये दिया जाता है। दोस्तों अगर CEFIXIME के बारे में अगर आपको नॉलेज अच्छी लगी तो इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.